दोस्तों मैं डॉक्टर पुनम आपका बहुत स्वागत करती हूं मेरे इस YouTube चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कैसे मुझे नौक बी जिसे आज के हम टियर सिस्टम बोलते हैं और मेरी जॉब है टियर टू लेवल की जो कि आगे पी आर में बहुत ज़्यादा हल्प करती है पूरा डिसकस करेंगे कि क्यों जरूरी होती है हमें नौक टियर अच्छे टियर लेवल की जॉब लेना कैनेडा में एस स्टूडेंट और कैसे मुझे वन मंत के अंदर ये पूरी वीडियो में तो वीडियो के अंतक बने रही है और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं किया है तो कर दीजेगा ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको रेगुलर्ली मिलती रहे और साथ में अगर आपने इंस्टाग्राम फोलो नहीं तो पीडियो में बात करें गें ऱ् reviewers के लिए क्योंकि मैं बीडिकल ग्रइजुएट नहीं की मैं इंडिया दूम में जब की है किा है कंड़ाम में मुझे बहुत जादव हलम रही है यहां पे जॉब लेने के लिए नॉग-बी और टेयर टू-फी जॉब यप करती थीति और और इसके लिए eligibility जो criteria रहता है वो है medical graduates का, either you are BSC medical, or you are BHMS, BAMS, BDS, कोई भी आप medical graduation आपने कर रखे हैं, तो आप इस job के लिए eligible होते हो, और medical scribing basically होता क्या है, इसमें आप एक scribe होते हो doctor के लिए जो US में work करते हैं, basically American doctors के लिए आप as a assistant work करते हो, और उनकी documentation में आप help करते हैं, और ये सारा कुछ online चलता है, मैं इंडिया से job करती थी, online सारा network था, और night shifts की job होती है, basically इसमें आपको as a live scribe, मलब as assistant आपको doctor के साथ उनकी live opedy में काम करना होता है, मान लीजे, एक doctor और एक patient की conversation चल रही है, और आपको पूरा capture करना होता है, headphone लगा कर, और आप doctor से बात भी करते हैं, और आपने questions वगरा भी पूछते हैं, आपको अपनी critical thinking का use करना होता है, कि हमें क्या history of present illness में लिखना है, patient किस complaint के लिए आया है, और क्या उसको आगे-अगे problems हो रही है, वो सारा कुछ जो है हमने note करना है, इन short अगर मैं बताओं, तो हमें पूरी एक, जो हम हाथ से लिखते हैं, अपनी case history वगरा, या हम किसी भी hospital में जाते हैं, और वहाँ पर doctor हमारी history पूछता है, कि आपको past medical history क्या है, आपकी surgical history क्या क्या medicines लेते हैं, या फिर यह problem जो आपको भी हो रही है, वो कितने time से आपको हो रही है, तो यह सारा कुछ हमें as a scribe, हमें पूरा document करना होता है, because America का system है, उसमें एक health, electronic health record system चलता है, means सारा कुछ feed होता है patient का electronic health record में, जो की जिसका जो take care है, वो हम medical scribes करते हैं, most of the part are taken care by us as a scribe, so यह बहुत ही जादा skilled job है, इसका जो मैं बोलूँ की training जो हो बहुत जादा hard होती है, उसके बाद जब आपका एक बार हार टिक जाता है, तो आपके बहुत जादा अच्छी और easy job भी बन जाती है, so basically 2019 में में यह job start की थी, total मुझे 6-7 months लगे थे training period के, क्योंकि जो मैं कंपनी जोइन की थी, उसका यह एक normal criteria था, 6-7 months training का, okay, so training में आपको सबसे first thing जो main होती है, वो है आपकी typing speed, मेरी zero, मुझे कुछ नहीं आता था, typing का मैं पूरा देख देखे, keyword पर typing करती थी, but within one month, मेरी speed है, 40 words per minute की हो गई, with practice आप भी कर सकते हैं, आजकल online free typing skills के लिए, अगर सर्च करेंगे, एक है typing.com, या फिर मैं आपको description में जरूर उसके link दोंगी, जिससे आप practice करा सकते हैं, अपनी typing के और जिससे मैंने भी practice की है, तो आपको Canada में आने के लिए, अगर आप यही job Canada में लेते हैं, तो आपको जो test pass करने पढ़ेंगे, वो है आपका typing skill, जो क 60 words per minute इनको चाहिए होता है, with 98% accuracy, मतलब आपकी 98% आपकी, जो आपने type किया है, वो ठीक होना चाहिए, 2% अगर आपने गलत spelling लिख दिया, या कुछ गलत type कर दिया, तो चलेगा, उसके लिए आपको इंडिया में अभी से ही practice करनी शुरू करनी पड़ेगी, अगर आप मैं इंटेक के हैं, आप अपरिल में आ रहे हैं, तो आप थोड़ा सा लेट हो गए हो इस चीज़ के लिए, बड़ सेप्टेंबर इंटेक है, फिर अगले साल जो आना चाहते हैं, students अभी प्लान कर रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा मोका है, अगर आप इस चीज़ का experience भी सिर्फ आप audio सुनते हो, और just type and type and type, उसको interpret करके आप type करते हो, verbatum करते हो, जो वो बोल रहे हैं, वो आप type कर रहे हैं, बड़ मेडिकल स्क्राइब में ऐसा नहीं होता है, आपको interpret करना पड़ता है, कुछ चीज़े हैं, पीशन बोल रहा है, आपको छोड़नी पड़ती है जो important चीज़े हैं, वो आपको पूरा note बनाना होता है, तो basically यह जो इंडिया में job थी, मैंने तीन साल की, उसके बाद जब मैं, like मैंने research करना शिरू किया, कि Canada में मैं क्या ऐसी job कर सकते हूं, जो मेरी skill based हो, obviously मैं homeipathy practice नहीं कर सकती, without getting license here, so मुझे पता लगा कि एक company है, medical scribing क Canada में, so यह hire करती है, बस eligibility होनी चाहिए कि आप Canada में work करने के लिए eligible हो, और आपको experience हो थोड़ा, तो चलेगा, कोई issue नहीं होता है, इतना जादा यह query नहीं करते हैं, पूछते नहीं है, just आपको इनका exam, जो है, interview वो crack करना होता है, जो कि three parts में होता है, first is आपको, बहुत easy questions होते है, medical terminology वगेरा के हर कोई इसको clear कर सकता है, HPI, history of present illness, review of system वगेरा, सब के question होते हैं, और उसके बाद आपको, जो second अगर आप यह clear कर लेते हैं, जिसमें आपको 90 से above marks रही होते हैं, screening clear करने के लिए, second जो test आता है, वो है, आपका, means इसमें भी कुछ जादा नहीं होता है जिन्होंने स्क्राइबिंग दो, तीन, चार महीने भी कर रही होना, उनको भी पता लग जाएगा, कि मल उन से भी clear हो जाएगी, और third आता है, main thing typing, 60 words per minute, 98% accuracy के साथ, आपको clear करना पड़ता है, so यह है job medical scribing की, और 70 dollars per hour का wage देते हैं, जो कि minimum से थोड़ा सा जादा है, I know कि बहुत जादा नहीं है, but starting में बहुत अच्छा wage है, Canada में as a student, अगर आप work कर रहे हैं, तो यह था मेरा experience और यह नौक B level की job है, tier 2 level की job है, मैं इसका जो like screenshot है, कि यह tier 2 में आती है या नहीं, वो मैं आपको यहां पर लगा दूंगी, आप देख सकते हैं, और अगर हम बात कर graduate हो यहां से, उसके बाद आप tier 2 level की job धूंदना शुरू करते हो, because आपको PR की file apply करने के लिए, एक साल का experience चाहिए होता है, as you've worked in tier 2 level job, और अगर आपने की हैं, तो ही आप अपना PR के लिए apply कर सकते हो, तो मुझे अभी से यह job मिल गई है, मेरा काफी experience हो जाएगा, I know की part time experience during study account नहीं होता है, लेकिन जो मेरे study के बाद के months है, जब most of the students time waste करते हैं, ढूंदने में job को, नौक भी level की, तो मुझे मेरे पास already होगी, and I would, so that's all about the video, अगर आप कुछ पूछना है कि medical scribing के लिए, आप कैसे apply कर सकते हो, इंडिया में रहकर, तो आप मुझे नीचे comment box में जरूर पूछिएगा, मैं आपकी help करने की पूरी कोशिश करूँगे, और मुझे Instagram पर follow कर लेजिएगा, ताकि में वहाँ पे, कोई भी job opening होगी, अगर medical scribing की, इंडिया में, तो मैं आपको जरूर जो है, वहाँ पे post करूँगी, और वहाँ पे apply कर सकते हैं, बहुत ही अच इंपॉर्टेंटली जैनवरी इंटेक, जैनवरी इंटेक के जो स्टूडेंट्स हैं, उनको जॉब नहीं मिलती है, इसली, विकज मेरा experience रहा है, यहाँ पे जितने स्टूडेंस मेरे साथ यहां रहे रहे हैं, बहुत जादा मुश्किल है जैनवरी इंटेक में जॉब लेन अगर चाहते हैं ऐसी ही वीडियो देखना तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलेगा, तो चले मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में तो पहले, स्टे हल्दी, स्टे सेफ, नमस्कार